हेलो दोस्तों, तो आज का हमारा टॉपिक है Plagiarism एंड Duplicate Content. क्या होता है Plagiarism एंड क्या होता है Duplicate Content, इन दोनों में क्या डिफरेंस होता है एंड ये टॉपिक Digital Marketing Course में इतना इंपॉर्टेंट क्यों होता है, आज हम लोग वो कंटेंट सीखने वाले हैं। शुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि हमारी न्यू बैचेस स्टार्ट होने वाली है। जल्दी से आप कॉल करके हमारी ऑनलाइन एंड ऑफलाइन बैचेस की भी इंक्वायरी ले सकते हैं। तो दोस्तों, Plagiarism होता क्या है? जब भी हम किसी और के काम को कॉपी करके उसे अपने नाम से पब्लिश करने की कोशिश करते हैं, जिसे हम Plagiarism कहते हैं। बिना सामने वाले को बताए या बिना उसकी मंजूरी के या बिना उसे कोई भी क्रेडिट दिए बगैर। ये जनरली आपको ऑनलाइन Content में बहुत देखने को मिलेगा। किसी का भी Content पढ़ा, उसे कॉपी किया, उसमें थोड़ा बहुत शब्द अपने बदल दिए और फिर उससे Content को आपने अपने नाम से पब्लिश कर दिया, इसी को हम Plagiarism कहते हैं। Plagiarism को सभी Search Engine बहुत गलत मानते हैं। अगर किसी Search Engine ने आपके इस Plagiarism वाले Content को पकड़ लिया या डिटेक्ट कर लिया तो वो आपके Content को ब्लैकलिस्ट भी कर सकता है और फिर उस Content की रैंकिंग भी गिरा सकता है। तो बच्चों, हम लोग आज इसमें डिस्कस करने वाले हैं Plagiarism के कितने सारे टाइप्स होते हैं। तो हमने क्लासरूम में Plagiarism के बारह टाइप्स पढ़े हैं, या हम सिर्फ तीन सबसे जो कॉमन टाइप्स होने उन्हें हम पढ़ने वाले हैं। तो सबसे पहला जो टाइप होता है उसको हम बोलते हैं Intentional Plagiarism, मतलब कि आपने जानबूझकर जानते हुए भी कि ये गलत है, आपने किसी और का Content कॉपी किया है, उसमें थोड़े बहुत वर्ड्स के चेंजेस करके आपने वही Content अपने नाम से पब्लिश कर दिया है बिना ओरिजिनल राइटर की परमिशन के, तो इसको हम लोग बोलते हैं Intentional Plagiarism. दूसरा होता है Unintentional Plagiarism, मतलब कि इसमें आपने जानबूझकर नहीं पर गलती से किसी और के Content से मिलता जुलता Content आपने अपने नाम से पब्लिश कर दिया है। तीसरा होता है सेल्फ Plagiarism, मतलब बिना कोई मतलब के, बिना कोई बात के आपने अपना ही Content को फिर से रीपब्लिश कर दिया है एक अनदर पेज पे, इसको हम लोग बोलते हैं सेल्फ Plagiarism बच्चों। तो बच्चों, बात आती है कि Plagiarism से कैसे बचें। तो इंटरनेट पे आपको कई सारे टूल्स मिल जाएंगे जो Plagiarism चेक करके आपको बताते हैं। Search Engine भी जो है Plagiarism का दस बारह परसेंट का अगर आपका रेशियो आता है तो उसको वो एक्सेप्ट करते हैं। अगर उससे ज़्यादा परसेंटेज का Plagiarism आपके इसमें डिटेक्ट होता है तो Search Engine भी आपके Content को रिजेक्ट कर देते हैं। हमने क्लासरूम में कई सारे अच्छे प्रीमियम टूल्स भी डिस्कस किए हैं जो Plagiarism चेक करने में आपकी हेल्प करते हैं। बच्चों, यहाँ पर एक और मिलता जुलता टर्म है जिसको हम बोलते हैं Duplicate Content. तो Duplicate Content किसी भी और के Content को रीपब्लिश करना ही होता है, पर यहाँ पर हम सामने वाले को पूरा पूरा क्रेडिट देते हैं। हमने सामने वाले से परमिशन भी लेते हैं कि उसका Content हम यहाँ पर यूज़ कर रहे हैं।
इसका बेस्ट एग्जाम्पल आपके लिए विकीपीडिया है। विकीपीडिया में जब भी आप कोई कंटेंट पढ़ते हैं तो वो वहाँ पर विकीपीडिया जब भी कोई कंटेंट कहीं से भी उठाता है तो वो अपनी वेबसाइट पर शो करता है कि वो उसने वो कंटेंट कहाँ से उठाया है, उसका प्रेफरेंसेस और साइटेशंस। मैं फिर बता रहा हूँ, आखिरी में जब भी आप किसी कंटेंट को विकीपीडिया पर पढ़ेंगे तो वहाँ पर आपको हमेशा एक रेफरेंसेस एंड साइटेशन का कॉलम हमेशा आपको मिलेगा, एक सेक्शन आपको हमेशा मिलेगा जिसमें आपको ये बताया जाएगा कि विकीपीडिया ने ओरिजिनली ये कंटेंट कहाँ से पिक किया है। इससे आपकी वेबसाइट कभी भी ब्लैकलिस्ट नहीं होती है, Search Engine इसको और अच्छे से प्रमोट करते हैं और आपके कंटेंट को भी एक ओरिजिनलिटी मिलती है। दोस्तों, अगर आप कहीं से कंटेंट उठा रहे हैं एंड Search Engine को बता रहे हैं कि ये कंटेंट ओरिजिनली यहाँ से लिया गया है एंड ऑल, इसमें आपकी वेबसाइट कभी भी ब्लैकलिस्ट नहीं होगी एंड आपकी वेबसाइट की रैंकिंग भी बहुत अच्छे से इम्प्रूव होगी। इसको हम करते हैं Canonical Tag की मदद से। Canonical Tag में हम ओरिजिनल पब्लिशर के लिंक डालते हैं ताकि Search Engine को पता चल सके कि ये कंटेंट ओरिजिनली कहाँ का है। आई होप आपको अच्छे से समझ में आया होगा। एंड अगर आप हमारी कोई भी बैचेस की इन्फॉर्मेशन लेना चाहते हैं तो आप हमारे TalentMark® Academy की वेबसाइट पे भी जा सकते हैं और नीचे दिए गए फ़ोन नंबर पे भी आप कॉन्टैक्ट करके हमारी ऑफलाइन एंड ऑनलाइन बैचेस के बारे में इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं।